तो गाइज़ आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Realme 10 Pro Plus device का फुल कैमरा टेस्ट। अब देखने वाले हैं इस डिवाइस का कैमरा हमें कितना ज़्यादा कैपेबल देखने को मिल जाता है। इतने बड़े बड़े दो कैमरा के छेद तो दे दिए हैं, अब देखते हैं कितने ज़्यादा कैपेबल ये छेद हमें देखने को मिलते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को यार डेफिनेटली लाइक कर देना। करते हैं हम लोग यहाँ पे जल्दी से वीडियो को स्टार्ट।
अगर हम लोग देखें फर्स्ट सैंपल की, तो फर्स्ट सैंपल आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे देखने को मिलता है। ये आपको एक जूम्ड शॉट देखने को मिल रहा है। बाय the way आप लोग यहाँ पे जो क्वालिटी है उसको देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है। एंड मेरे हिसाब से तो ये वाला जो सैंपल है, अगर हम लोग इसको जूम आउट जूम इन करें तो एज सच यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती। और यहाँ पे फ़ोटोज़ को फटते हुए मैंने नहीं देखा, क्योंकि जो एंड्रॉयड डिवाइसेस इस सेगमेंट में आते हैं उनकी फ़ोटोज़ को अगर आप लोग जूम करके देखो तो उनमें हल्का फुल्का ब्लरी फ़ोटोज़ आ जाती हैं एंड उसी के साथ साथ हल्की फुल्की फ़ोटोज़ फट जाती हैं। तो वैसा कुछ यहाँ नहीं देखने को मिल रहा, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। और बाकी अगर हम लोग देखें तो ऑल ओवर इसकी जो कैमरा क्वालिटी है काफ़ी ज़्यादा जी आ, मतलब अमेजिंग सी देखने को मिलती है। तो इस मामले में मुझे कोई प्रॉब्लम यहाँ पे लगी नहीं। एंड आप लोग अगर इसको परचेज़ करना चाहते हो तो मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि इसको ज़रूर से परचेज़ कर लो। नेक्स्ट शॉट हम लोग देखते हैं, एक मेन सेंसर से कैप्चर्ड है। ये सिंपल हमारी लाइटनिंग कंडीशन है जो बाहर होती है, है ना। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इंडियन स्किन टोन के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। यहाँ पे भी मुझको एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रही। जो शॉर्ट्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं। अगर हम लोग इनको जूम आउट जूम इन करें तो यहाँ पर फ़ोटोज़ फटती नहीं है। एंड बाकी जो आपको क्वालिटी है, सेचुरेशन है, कॉन्ट्रास्ट है, सब आपको वेल मैनेज देखने को मिलता है। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी इस डिवाइस की। और ऑल ओवर जो आपकी फ़ोटोज़ हैं लिटरली में काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी की फ़ोटोज़ आपको निकाल के देता है। कलर सेचुरेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मैनेज करता है। जहाँ जहाँ धूप पड़ रही थी वहाँ वहाँ इसने डीप येलो या फिर डीप ग्रीन रखा है, एंड जहाँ छाएँ थी वहाँ पे इसने डार्क ग्रीन रखा है। तो ये चीज़ मुझे इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, क्योंकि इसका जो कलर सेचुरेशन है लिटरली आप लोग इसके दीवाने होने वाले हो, क्योंकि इसके अंदर जो आपको कलर सेचुरेशन देखने को मिलता है बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें मैक्रो शॉट्स की, तो आप लोग को मैक्रो शॉट्स भी इसके से मेन कैमरे से ही लेना पड़ेगा। आप लोग मेन कैमरे के अगर शॉट्स को जूम आउट जूम इन करोगे तो आप लोग यहाँ पर ना कुछ इस टाइप के मैक्रो शॉट्स को कैप्चर पर कर पाओगे। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जो इसका मेन सेंसर है कितनी ज़्यादा डिटेल्ड फोटोज़ लेता है। ये मेन सेंसर की फ़ोटो है जिसको मैं आपको एज अ मैक्रो शॉट दिखा रहा हूँ। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कितनी ज़्यादा डिटेलिंग है। तो मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप लोग अगर मैक्रो फोटोज़ कैप्चर करना चाहते हो तो आप लोग इसके मेन कैमरे को यूज़ करो। मेन कैमरा इसका काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी के साथ फ़ोटोज़ आपकी कैप्चर कर देता है। तो यहाँ पे मुझको काफ़ी ज़्यादा अच्छी फ़ोटोज़ लगी। एंड अगर हम लोग जूम करें तो जूम करने में भी यहाँ पे क्वालिटी एकदम अच्छे से रहती है, क्वालिटी को ये डिक्रीज़ नहीं करता और बहुत ज़्यादा इसकी अच्छी क्वालिटी रहती है। कॉन्ट्रास्ट इसका मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है।
इसी के बाद अगर हम लोग और शॉट्स की देखें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इसको भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इसने रख रखा है। एंड यहाँ पे अगर मैं इसको, इस शॉट को जूम आउट या फिर जूम इन करता हूँ तो यहाँ पे भी आपकी जो फ़ोटोज़ हैं इसकी क्वालिटी मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। इसके बाद ये एक और शॉट है, मेन कैमरे से कैप्चर्ड है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एकदम छाए की फ़ोटो है और छाँव में कुछ इस टाइप की आपको फ़ोटोज़ देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी देखने को मिल रही है। जहाँ पर आप लोगों को बहुत ज़्यादा धूप थी वहाँ पर इसके कैमरे ने एकदम मतलब अच्छे से इसको yellow, light green and dark green के कलर्स को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मैनेज करा है। तो ये चीज़ मुझे इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी क्योंकि ये कलर मैनेजमेंट में बहुत ही ज़्यादा अच्छा डिवाइस निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे ना कलर मैनेजमेंट इसकी मुझको एक नंबर लगी। तो इस मामले में काफ़ी ज़्यादा अच्छी फ़ोटोज़ एंड कलर्स ये निकाल के देता है। अगर हम लोग यहाँ पे जूम आउट करें और या फिर जूम इन करें तो यहाँ पे फ़ोटोज़ की क्वालिटी तो मैं तो आपको लिटर लिखाऊंगा काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। एंड आफ्टर डैट अगर हम लोग बात करें लो लाइट शॉट्स की तो लो लाइट शॉट्स आपको कुछ इस टाइप के यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ये वाला जो शॉट है कैप्चर करा गया है इसके मेन सेंसर से विदाउट नाइट मोड इनेबल्ड। तो आपको कुछ इस टाइप के यहाँ पे फोटोज़ देखने को मिलती हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा डीप डार्क आपको फ़ोटो देखने को मिल रही है यहाँ पे, क्योंकि लाइट सोर्स बस एक ही था जो कि सामने से आ रहा था और वो भी काफ़ी ज़्यादा मतलब ढका हुआ था। बट फिर भी अगर हम लोग जहाँ से लाइट आ रही है वहाँ पर अगर हम लोग जूम करके देखें तो डिटेल्स हैं, डिटेल्स यहाँ पर भी इसने लूज़ नहीं करी हैं। तो ये मुझको काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। नेक्स्ट अगर हम लोग देखें इसका shot with the light with the night mode तो आपको कुछ इस टाइप के यहाँ पे फोटो देखने को मिलती है। इसने ब्राइटनेस काफ़ी हद तक इंक्रीज़ करी है एंड इसका एल्गोरिदम मुझको थोड़ा थोड़ा वन प्लस के तरह ही लग रहा है, क्योंकि वन प्लस के डिवाइसेस में भी कुछ इसी टाइप का एल्गोरिदम यहाँ पे देखने को मिलता है एंड फोटोज़ की क्वालिटी वालिटी देखने को मिलती है। तो मुझको पता नहीं क्यों वन प्लस के डिवाइसेस की यहाँ पे याद आ रही है, बट कोई बात नहीं, यहाँ पे जो फोटोज़ हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी निकाल के देता है। ये आपको एक और फोटो देखने को मिलती है जो लो लाइट में है विदाउट नाइट मोड। तो लो लाइट में विदाउट विदाउट नाइट मोड भी आपको कुछ इस टाइप के यहाँ पे फोटोज़ निकाल के दे देता है। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी एंड बहुत ज़्यादा ठीक ठाक फोटोज़ निकाल के देता है। यहाँ पे आप लोग यूँ नहीं कह सकते कि फ़ोटोज़ की क्वालिटी ख़राब है या फिर एज सच कोई प्रॉब्लम निकल के आती है।